आज की वीडियो में हम सीखेंगे अफ़गानी प्लाजो पैंट को काटने और सिलने का तरीका, जिसे काटना भी काफ़ी इजी है और सिलना भी काफ़ी इजी है और बहुत कम समय में ये बन भी जाती है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम आपको कपड़े के बारे में बता देते हैं कि कपड़ा हमने यहाँ पर लिया है सवा दो मीटर का, जिसे हमने इस तरीके से चार लेयर में बिछाया है और इधर हमारे फोल्ड वाला हिस्सा है और नीचे में भी हमने फोल्ड वाला हिस्सा रखा है। तो सबसे पहले हमने ऊपर में एक सीधा मार्क देना है। अब यहाँ पर हमने दोस्तों इलास्टिक का मार्क लगाना है, तो पौने तीन इंची हमने यहाँ पर इलास्टिक का मार्क लगाना है और इसे सीधा करना है। अब इसी मार्क से दोस्तों हमने इसकी लंबाई का मार्क लगाना है। तो इसकी लंबाई हमारे नाप में है अड़तीस इंची, तो यहाँ पर हम सैंतीस इंची यानी कि एक इंची लंबाई कम कर कर मार्क लगाएंगे, क्योंकि नीचे में हमारी डेढ़ इंची की मोहरी बढ़ेगी। अब इस मार्क को भी हम सीधा करेंगे। अब यहाँ पर हम आसन का मार्क लगाएंगे। तो आसन का मार्क दोस्तों किस तरीके से लगाना है, तो यहाँ पर हमारे हिप का साइज है छत्तीस इंची, इसका हम फोर पार्ट लेंगे जो कि हमारा होगा नौ इंची। नौ इंची में हमने यहाँ पर तीन इंची प्लस करना है। तो मीडियम साइज है तो यहाँ पर हम तीन इंची प्लस करेंगे। अगर कोई हेवी साइज का है तो उसमें आप साढ़े तीन इंची प्लस कर कर आसन का मार्क लगाएं। तो यहाँ पर हमारे हिप साइज हो गया नौ इंची, तो इसमें हम तीन इंची प्लस करेंगे तो यह हमारा हो जाएगा बारह इंची। तो बारह इंची हमारा नाप आ रहा है। तो इस मार्क से यानी कि इलास्टिक वाले मार्क के पास में इंची टेप को इस तरीके से बैठाएंगे और बारह इंची में मार्क लगाएंगे और इसे सीधा करेंगे। अब मार्क लगाएंगे दोस्तों हम इसके घेरे का। तो घेरे का मार्क दोस्तों किस तरीके से लगाना है, जहाँ पर हमने आसन का मार्क लगाया है यहीं से हम घेरे को देंगे। यहाँ पर भी हमने हिप का चौथाई भाग लेना है जो कि हमारा होगा नौ इंची। नौ इंची में मार्क लगाएंगे और इसके बाद में साढ़े तीन इंची हमने यहाँ पर लूजिंग देनी है। तो साढ़े तीन इंची में हम यहाँ पर मार्क लगाएंगे और उसके बाद में दो इंची के एक मार्क और लगाएंगे जो कि हमारे आसन की गोलाई का मार्क होगा। अब इसी मार्क से हमने आसन की गोलाई देनी है। तो इस मार्क के पास में स्केल को इस तरीके से बैठाना है और एक सीधा मार्क ऊपर तक का लगा देना है और यहाँ से हमने आसन की गोलाई दे देनी है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर हमने आसन की गोलाई भी दे दी है। अब मार्क लगाएंगे दोस्तों हम मोहरी का। तो देखिए दोस्तों मोहरी का मार्क किस तरीके से लगाना है इसे समझ लें। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर हमारी मोहरी का नाप है बारह इंची। तो बारह इंची हमने इस तरीके से यहाँ पर इंची टेप को बैठाना है और मार्क लगाना है। और इसके बाद में ढाई इंची का एक मार्क और लगाएंगे। जितनी आप मोहरी नापते हैं उस हिसाब से आप यहाँ पर मार्क लगा दें और उसके बाद में ढाई इंची वहाँ पर प्लस कर दें। अगर बड़ी मोहरी है तो दोस्तों हाफ इंची लूजिंग और बढ़ा दें। यहाँ पर आपकी प्लेटें एकदम एक्यूरेट आएगी, कहीं पर कम या ज़्यादा नहीं होगी। तो इस तरीके से हमने यहाँ पर मोहरी का मार्क लगा दिया है। अब हमने मोहरी और आसन के मार्क को मिलाना है सेप पट्टी से। तो सेप पट्टी को हमने इस तरीके से बैठाना है और मार्क लगाना है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमारे अफ़गानी प्लाजो का मार्क कंप्लीट हुआ है। अब हम इसकी कटिंग करेंगे। तो ऊपर से हमने इसी मार्क से इसकी कटिंग करनी है, आसन में भी हमने इसी मार्क से इसकी कटिंग करनी है। और यहाँ पर दोस्तों हमने एक इंची की मार्जिन साइड में रख देनी है और नीचे में जाकर इसे पौन इंची की मार्जिन कर देनी है। इस तरफ से भी हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमने अफ़गानी प्लाजो की कटिंग कर ली है। अब इसकी सिलाई करके हम आपको दिखाते हैं कि इसकी सिलाई हमने किस तरीके से करनी है। पहले हमने दोनों पल्लों को इस तरीके से खोलना है। पहले हम एक पल्ले को लेंगे, फिर हम दूसरे पल्ले को यहाँ पर बैठाकर इसके आसन की सिलाई करेंगे। तो एक तरफ की हमने आसन की सिलाई कर दी है। इसी तरीके से आप दूसरे तरफ आसन की भी सिलाई कर दें। तो दोनों तरफ हमने आसन की सिलाई कर दी है। अब मोहरी में हम प्लेटें डालेंगे। तो नीचे हमने मोहरी का पल्ला ले लिया है। तो यहाँ पर हमने पौन पौन इंची की प्लेटें इस तरीके से बैठा कर देते जानी है। तो दूरी भी आप पौन पौन इंची की रखें। तो दोस्तों इस तरीके से हमने यहाँ पर प्लेटें दे दी हैं। अब यहाँ पर लगाएंगे दोस्तों हम मोहरी। तो मोहरी के लिए हमने ये पट्टी ली है जिसमें हमने पेस्टिंग को पहले से चिपका कर रखा हुआ है। कपड़े की चौड़ाई हमने यहाँ पर रखनी है चार इंची और डेढ़ इंची के हमने यहाँ पर बकरम चिपका कर रखी हुई है, जिसमें हमने हाफ इंची नीचे की मार्जिन रखी है और उसे हमने इस तरीके से प्रेस में फोल्ड कर दिया है। फिर हमने इसे इस तरीके से फोल्ड किया प्रेस में और नीचे में हमने यहाँ पर हाफ इंच की मार्जिन रखी है। तो इस तरीके से आप मोहरी को फोल्ड कर कर ले लें। अब हम इस पट्टी को मोहरी के साथ में कैसे जोड़ेंगे इसे भी समझ लें। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमने मोहरी को लेना है और इसे उल्टे की तरफ इस तरीके से बिठा देना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर हमारा मार्क भी है, उल्टे की तरफ हमने इस तरीके से रख लेना है। एक बार हम आपको मोहरी को नाप कर दिखा देते हैं, एकदम परफेक्ट मोहरी है।
अब यहाँ पर दोस्तों हमने मोहरी को भी उल्टे की तरफ इस तरीके से लेना है और यहाँ पर बैठा देना है। जिधर हमारा कपड़ा है उस तरफ हम इसे बैठाएंगे और इसमें हाफ इंच की सिलाई देंगे। तो दोस्तों यहाँ पर हमने हाफ इंच की सिलाई दे दी है। एक बार हम इसे बैठा देंगे, फिर हम इसे इस तरीके से सामने की तरफ पलट लेंगे। अब यहाँ पर दोस्तों हमने लगानी है लेस। तो लेस को हम अंदर में इस तरीके से रखेंगे और मोरी को हमने इस तरीके से पलट कर यहाँ पर टॉप में इसकी सिलाई देनी है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर हमने टॉप में इसकी सिलाई दे दी है। नीचे की तरफ में भी हम यहाँ पर लेस लगाएंगे। तो नीचे की तरफ भी हमारी लेस लग गई है। अब हमने मोहरी को इस तरीके से फोल्ड करना है। जितनी हमारी मोहरी है उसका हमने आधा भाग लेना है, यानी कि छः इंच में यहाँ पर मार्क लगाएंगे और सिलाई देंगे। तो मार्क से हमने ये सिलाई करनी है। इसी तरीके से हमने दूसरी तरफ भी सिलाई दे देनी है। तो देखिए दोस्तों इधर भी हम एक बार नाप लेंगे। एक सिलाई हम इसमें और दे देंगे ताकि यहाँ की हमारी आसन की मजबूती रहे। अब यहाँ पर दोस्तों हम लगाएंगे इलास्टिक। तो इलास्टिक हमने ले ली है यहाँ पर 28 इंची, क्योंकि यहाँ पर हमारी जो कमर है वो है 32 इंची। तो 4 इंची कम करके इलास्टिक को ले लें और उसके बाद में इसे हाफ इंची चढ़ाकर सिलाई दे दें। अब हमने अफगानी का ऊपरी वाला हिस्सा लेना है, जहाँ पर हमने इलास्टिक का मार्क लगाया है। तो पहले हमने हाफ इंची का इसे इस तरीके से फोल्ड कर देना है, जिससे इलास्टिक लगाने में हमें सुविधा मिले। अब यहाँ पर हमने मार्क के हिसाब से इलास्टिक को बैठाना है और इसकी सिलाई दे देनी है।
तो देखिए दोस्तों बीच बीच में इलास्टिक को खींचते भी जाना है, जिससे इलास्टिक हमारी कम ना लगाने समय। अब हमने इलास्टिक को यहाँ पर रोकना है और जितना भी हमारा पैंट के दोनों भाग है उसे हम अंदर की तरफ कर कर इलास्टिक को निकाल लेंगे और यहाँ पर सिलाई दे देंगे। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर हमने इलास्टिक में सिलाई दे दी है। एक बार इलास्टिक को इस तरीके से फैलाकर हमने सारे कपड़े को बराबर कर लेना है और उसके बाद में फिर हम इसमें सिलाई दे देंगे। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर हमारी सिलाई हो गई है और ये हमारी अफगानी बन गई है। एक बार आप इसे प्रेस में प्लेटों को बैठा दें। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर हमने प्लेटों को अच्छी तरीके से बैठा दिया है और ये अफ़गानी हमारी बनकर तैयार हो गई है। दोस्तों ये अफ़गानी प्लाजो बनाने का तरीका आपको कैसा लगा ये हमें ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.